गर्मियाँ आते आते आप में से बहुत सब लोगों ने इस तरीके के नेस्ट्स को अपने घर के आसपास लगे हुए जरूर देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी इन्हें करीब से देखा है या फिर ये जानने की कोशिश की है कि आखिर इन्हें कौन बनाता है, क्यों बनाता है और गर्मियों के मौसम में ही क्यों? तो जिन जीवों ने इस तरीके के नेस्ट बनाए हैं वो कीड़ों का एक बहुत बड़ा समूह होता है जिसको हम वॉस्प्स या फिर ततैया कहते हैं। तो इन वॉस्प्स की लगभग 20 से पच्चीस हजार स्पीशीज होती हैं, जिनमें से 95% जो स्पीशीज होती हैं वो अकेली रहती हैं और मेल और फीमेल जो होते हैं वो सिर्फ मेटिंग के दौरान ही एक दूसरे से मिलते हैं। बाकी बची जो 5% वॉस्प की स्पीशीज होती हैं सिर्फ वो ही इस तरीके के नेस्ट्स को बनाती हैं और वो एक साथ मिलकर बहुत बड़े ग्रुप के अंदर इन नेस्ट्स को बनाती हैं। तो ये जो वॉस्प्स होते हैं इनको देखकर ऐसा लगता है कि ये बहुत ज़्यादा आक्रामक होते हैं, लेकिन इनका हमारे इकोसिस्टम के अंदर एक बहुत बड़ा रोल है। ये बहुत सारे छोटे-छोटे कीड़ों को खाते हैं जिसकी वजह से उनकी पॉपुलेशन जो होती है वो कंट्रोल में रहती है। साथ में ही इन वॉस्प्स का पॉलिनेशन के अंदर एक बहुत बड़ा रोल है। हम इंसान जो अपनी फसलें उगाते हैं उनमें जब कीड़े लग जाते हैं तो यही वॉस्प्स उन कीड़ों को फ्री में चट कर जाते हैं और अगर हम इन वॉस्प्स को किसानों का दोस्त कहें तो ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। तो आज हम इन्हीं 5% जो वॉस्प की स्पीशीज हैं जो इस तरीके के नेस्ट्स बनाती हैं, हम उनके जीवन के बारे में जानेंगे कि आखिर वो किस तरीके से रहते हैं, किस तरीके से अपना घर बनाते हैं और क्यों। समूह में रहने वाले जो वॉस्प्स होते हैं ये पेड़ों की बाहरी छाल का इस्तेमाल करते हैं अपना नेस्ट बनाने के लिए। ये अपने मजबूत जबड़ों की मदद से पेड़ों की जो बाहरी परत होती है उसको कुरेद कर लाते हैं और अपनी लार से मिक्स करके लुगदी बना लेते हैं और वो इसी लुगदी का इस्तेमाल करते हैं अपना पूरा का पूरा नेस्ट बनाने के लिए। ये ठीक वही प्रक्रिया है जिसकी मदद से हम इंसान कागज़ बनाता है और ऐसा माना भी जाता है कि जो कागज़ है उसका सबसे पहले जो आविष्कार हुआ था वो चाइना में हुआ था और कैलुन नाम के एक इंसान ने इन्हीं वॉस्प्स को देखकर कागज़ बनाने की प्रेरणा ली थी। गर्मियों के शुरू के दिनों में अगर आप अपने घर के आसपास एक अकेली वॉस्प को मंडराते हुए देखें तो ज़रूर मुमकिन है कि वो एक रानी वॉस्प हो सकती है जो एक बहुत ही महफूज जगह ढूंढ रही होती है अपने नेस्ट को बनाने के लिए। और जैसे ही उसको वो एक महफूज जगह मिल जाती है वो एक बहुत ही मेहनत भरे काम को शुरू कर देती है। वो अकेले ही अपने नेस्ट को एक शुरुआती रूप दे देती है जिसके लिए वो पेड़ों की छाल को कुरेद कर लेकर आती है और एक बहुत छोटा सा नेस्ट बना देती है जिसके अंदर 10 से 12 छोटे-छोटे सेल्स या फिर खांचे होते हैं। वो हर एक सेल के अंदर एक-एक अंडा देती है और इंतजार करती है उस अंडों में से लार्वास के बाहर निकलने का। तब तक वो अपने इस शुरुआती नेस्ट को अकेले ही सुरक्षा भी प्रदान करती है। लार्वास निकलने के बाद रानी वॉस्प्स इनको लगातार खाना खिलाती रहती है और ये प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है जब तक कि कुछ लार्वास एडल्ट वॉस्प्स नहीं बन जाते।
इसके बाद घर को बड़ा करने का काम, छोटे लार्वास को खाना खिलाने का काम और नेस्ट की सुरक्षा का सारा का सारा काम जो होता है, ये नए निकले एडल्ट वॉस्प संभाल लेते हैं। रानी वॉस्प जो होती है, उसका ज़्यादातर समय अब सिर्फ अंडे देने में ही लगता है। कुछ ही दिनों में ये जो पूरा का पूरा नेस्ट होता है, ये एडल्ट वॉस्प से भर जाता है और सभी के सभी मिलजुल कर काम करते हैं। लेकिन ये खुशहाली वाले दिन ज़्यादा देर तक नहीं चलते, क्योंकि समय के साथ-साथ मौसम में भी बदलाव आ जाता है। बरसातों के जाते-जाते खाने में बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है। कीड़े मकोड़े, फल और फूलों का मिलना बहुत ही कम हो जाता है और जैसे-जैसे सर्दियां आती हैं, खाना एकदम खत्म हो जाता है। ऐसी स्थिति के अंदर जो काम करने वाले वॉस्प्स होते हैं, वो खाना ना मिलने के कारण धीरे-धीरे मरने लग जाते हैं और सिर्फ और सिर्फ भविष्य की रानियां ही जिंदा बचती हैं। वो नरों के साथ मिलन करने के बाद उनके ढेरों स्पर्म्स या फिर शुक्राणुओं को अपने शरीर के अंदर जमा कर लेती हैं और एक ऐसी महफूज जगह में चली जाती हैं जहां पे वो इन ठंड भरी सर्दियों से बच के रह सके। आप इस चीज़ को शीत निद्रा भी कह सकते हैं, जहां पे इन रानी वॉस्प का जो मेटाबॉलिज्म होता है वो बहुत ही धीमा हो जाता है। वो अपने शरीर के अंदर मौजूद जो फैट होता है उनका इस्तेमाल करती हैं अपने आप को इस सर्दियों के मौसम से बचाने के लिए। जैसे ही गर्मियों का नया मौसम आता है, ये नई रानी वॉस्प अपनी शीत निद्रा से बाहर निकलती है और एक नई महफूज जगह ढूंढती है अपना नया नेस्ट बनाने के लिए। वो पिछले साल इकट्ठा किए गए ढेरों स्पर्म का इस्तेमाल करती है अपने खूब सारे अंडे देने के लिए। इन अंडों में से नए वॉस्प निकलते हैं जो इस घर को और बड़ा बनाते हैं और इस तरीके से ये जो प्रक्रिया है ये निरंतर चलती रहती है। जितना अद्भुत इन छोटे-छोटे जीवों का जीवन चक्र होता है, उतने ही अद्भुत इन जीवों के द्वारा बनाए गए इनके घर भी होते हैं। अगर मैं इन सभी के सभी नेस्ट्स को करीब से देखूं तो इन सभी के सभी नेस्ट्स के अंदर एक चीज जो है वो कॉमन है और वो है इनके द्वारा बनाए गए इनके ये छोटे-छोटे सेल्स। ये जो सभी के सभी सेल्स होते हैं इनके अंदर छह दीवारें होती हैं और इस तरीके की शेप्स को हम हेक्सागन्स कहते हैं। ये एकदम सिमेट्रिकल शेप में होते हैं और इनको देख के ऐसा लगता है कि मानो इन वॉस्प्स ने बहुत ही सोच समझकर गणित के हिसाब से अपने नेस्ट को शुरुआती रूप में हेक्सागन्स के रूप में बनाया होगा। लेकिन कुछ ही साल पहले सन 2013 में कुछ वैज्ञानिकों को पता चला जो बीज के नेस्ट के ऊपर काम कर रहे थे कि ये जो बीज होती हैं ये सबसे पहले अपने सेल्स को सर्कुलर शेप के अंदर बनाती हैं जो कुछ ही सेकंड्स के अंदर हेक्सागन्स का रूप ले लेते हैं। और इसी के बेसिस के ऊपर हम कह सकते हैं कि शायद वॉस्प्स के साथ भी कुछ ऐसा ही होता होगा।
इस पे शायद कुछ रिसर्च नहीं हुई है और ये जानना बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। तो हमारे आसपास रहने वाले ये छोटे-छोटे से जो जीव होते हैं, जिनका दिमाग एक चीनी के दाने के बराबर भी नहीं होता, वो इतना कुछ कर रहे होते हैं। और मुझे ये जानकर बहुत ही आश्चर्य होता है कि आखिर वो ऐसा कैसे कर लेते हैं। और ना ही मैंने कभी इन जीवों को बस्ता ले जाते हुए, स्कूल की तरफ जाते हुए कभी भी देखा हो। तो जब भी अगली गर्मियां आए तो आप इन छोटे-छोटे जीवों के द्वारा किए जाने वाले इन अद्भुत कार्यों को देखना बिल्कुल भी ना भूलना।